हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं अरविंद आप सभी साथियों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चहेते परिवार Arvind Sir Science में। डिस्कस करेंगे आज हम लोग फिर से आज एक नई अभिक्रिया के बारे में जिसका नाम है सैंडमायर अभिक्रिया। तो चलिए दोस्तों क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले इसके डेफिनेशन को, और यहां पर मैंने ऑलरेडी लिख दिया है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या बोला है कि सैंडमायर अभिक्रिया में क्या होता है कि वह अभिक्रिया जिसमें डाई एजोनियम के लवण, ठीक है, डाई एजोनियम के लवण के विलयन को Cu2Cl2 oblique HCl, Cu2Br2 oblique HBr, Cu2CN twice oblique KCN के साथ गर्म करने पर डाई एजो समूह मीन N2Cl जो होता है वो ClBr तथा CN से प्रतिस्थापित हो जाता है। मतलब क्या है, बात को समझिए कि वह अभिक्रिया जिसमें डाई एजोनियम लवण के विलयन को Cu2 oblique HCl के साथ या Cu2 oblique, Cu2Br2 oblique HBr के साथ या Cu2CN twice oblique KCN के साथ जब इसको गर्म करते हैं, जो आपका डाई एजो समूह N2Cl होता है वो अगर हम Cu2Cl2 oblique HCl के साथ क्रिया करवाएंगे तो उसमें उसका जो Cl होगा वो N2Cl को क्या कर देगा, प्रतिस्थापित कर देगा। अगर हम Cu2Br2 oblique HBr के साथ क्रिया करवाएंगे तो ब्रोमीन जो होगा वो N2Cl को प्रतिस्थापित कर देगा, मतलब इसको हटा देगा, ठीक है। और अगर हम Cu2CN twice oblique CN के साथ इसको क्रिया करवाएंगे, मीन गर्म करवाएंगे, तो फाइनली जो आपका CN होगा वो N2Cl को प्रतिस्थापित कर देगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहां पर इसके एग्जाम्पल्स को। और यहां पर सपोज मैंने ले लिया C six H five N two C L, ठीक है। तो ये रहा हमारा benzene, benzene di azonium chloride, इसका नाम क्या है, बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड, ठीक है। एक मिनट, इसका नाम हो जाएगा benzene di azonium, azonium chloride, azonium chloride, ठीक है। चल ठीक है, ठीक है। अब यहां पर मैंने लिया बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड। अब इसको हम ध्यान से देखिए, HCl के साथ जब इसको रिएक्ट करवाएंगे, किसकी प्रेजेंस में, Cu2Cl2 की प्रेजेंस में इसको गर्म करेंगे, ठीक है। किसकी प्रेजेंस में, Cu2, ठीक है, Cu2Cl2 की प्रेजेंस में गर्म करेंगे इसको, जब हीट करेंगे तो फाइनली आप यहां पर ध्यान से देखिए, जो आपका ये Cl है, ठीक है, आपका जो ये Cl है, मीन जो HCl है, उसका जो Cl है यहाँ से ब्रेक डाउन होगा, टूटेगा, तो यहाँ से क्या करेगा, जो N2Cl है इसको क्या करेगा, हटा देगा, मीन इसको प्रतिस्थापित कर देगा। तो जो N2Cl ये प्रतिस्थापित होगा इस Cl के द्वारा, तो क्या हो जाएगा आपका, यहाँ बनेगा C6H5 और आपका जब Cl आएगा तो यहाँ हो जाएगा Cl। और फाइनली आप ध्यान से देखिए, ये जो Cl है वो H के साथ क्रिया करके बना लेगा आपका, आपका यहाँ पर बना लेगा HCl, और आपका यहाँ पर क्या बन जाएगा, आपका यहाँ पर जो N2 है ये शेष रह जाएगा, ठीक है। आपका जो N2 है वो क्या शेष रह जाएगा, ठीक है, गैस के रूप में रह जाएगा आपका, ठीक है। I hope आप लोग को इतनी बातें समझ में आ रही होंगी, क्लियर है। चलिए अब यहाँ पर आगे देखते हैं, यहाँ पर आगे देखते हैं। सपोज मैं फिर से यहाँ पर, अब आप ध्यान से देखिए कि जब मैंने इसको क्रिया करवाया तो इसका नाम क्या बना, ये आपको क्या मिल गया, फाइनली आपको ये मिल गया क्लोरो, क्लोरोबेंजीन, ठीक है। क्या मिला आपको, क्लोरोबेंजीन मिल गया आपको, ये मिला आपको क्लोरोबेंजीन, ठीक है दोस्तों। अब अगर हम Cu2Br2 oblique HBr के साथ बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड के साथ क्रिया करवाएंगे तो क्या प्राप्त होगा हमें, फाइनली जो ब्रोमीन है वो N2Cl को प्रतिस्थापित कर देगा और फाइनली क्या बनाएगा, वो बनाएगा ब्रोमोबेंजीन, ठीक है। आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। अभी देखिए सपोज मैं यहां पर एक और लिख रहा हूं एग्जांपल्स, मैंने लिया C6H5N2Cl और यहां पर मैंने लिया, इस बार मैंने लिया किसको, इस बार मैंने लिया HBr को। किसको लिया मैंने इस बार, HBr को। किसकी प्रेजेंस में करवाएंगे, तो Cu2, Cu2Br2 की प्रेजेंस में इसको गर्म करेंगे तो फाइनली हमें क्या प्राप्त होगा, अब जो ब्रोमीन है यहाँ का ये क्या होगा, N2Cl को प्रतिस्थापित कर देगा, तो क्या बनेगा आपका C6H5 और यहां पर आपका बन जाएगा Br, ठीक है, यहां हो जाएगा Br प्लस आपका जो Cl है, ठीक है, आपका जो Cl है वो क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन के साथ चला जाएगा, तो आपका बन जाएगा HCl प्लस में आपका बनेगा क्या, अब यहां पर जो आपका N2 था वो यहां पर आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपका ये क्या बन गया, आपका ये बन गया ब्रोमो, आपका बन गया ब्रोमो बेंजीन, ठीक है, ये आपका क्या बन गया, ब्रोमो बेंजीन। आई होप आपको सारी बातें क्लियर हुई होंगी, ठीक है। चलिए दोस्तों, ठीक है, आपको सब कुछ क्लियर है। अब आगे देखते हैं, अब आगे देखते हैं कि किस तरीके से आपका जो CN है, ठीक है, वो किस तरीके से डाई एजो समूह को प्रतिस्थापित करता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, हट गया मैं, और या फिर चाहो तो आप नोट कर लो वीडियो को पॉज करके, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इसको मैं कर रहा हूं इरेज और आगे देखिए आप।
चलिए यहां पर अगर मैं फिर से इस बार मैं क्या करता हूं, फिर से इस बार मैं क्या करता हूं, आप ध्यान से यहां पर देखिए दोस्तों। अब आपको क्या करना है, यहां पर ध्यान देना है कि इस बार मैंने लिया आपका C six H five N two C L और किसके साथ क्रिया करवाएंगे, के सी एन, और किसकी प्रेजेंस में, किसकी प्रेजेंस में, सी यू टू और C N twice, C N twice, इसकी प्रेजेंस में क्या करेंगे, इसको गर्म करेंगे। तो जो आपका ये सी एन है ना, ठीक है, जो आपका ये सी एन है क्या करेगा, इतने एन टू सी एल को प्रतिस्थापित कर देगा। तो फाइनली क्या बनेगा आपका, ये बनेगा C six H five C N आपका यहाँ पर आ जाएगा। और उसके बाद अब आपका ध्यान से यहाँ पर देखिए सी एल के के साथ चला जाएगा, तो आपका फाइनली बनेगा के सी एल, यहाँ पर आपका बन जाएगा के सी एल और आपका फाइनली फिर से एन टू रह जाएगा, ठीक है, गैस ग्रुप में आपका एन टू रह जाएगा। तो इसका नाम क्या हो गया दोस्तों, इसका नाम हो गया फेनिल साइनाइड। इसका नाम क्या हो गया दोस्तों, फेनिल साइनाइड, ठीक है, इसका नाम क्या हो गया, फेनिल साइनाइड, ठीक है। तो आप लोगों ने, अच्छा ये जो मैंने लिया ये भी वही क्या है, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, और ये क्या है आपका पोटेशियम साइनाइड, ठीक है दोस्तों। और इसका आपने नाम देखा फेनिल साइनाइड है ही है, और ये केसीएल पोटेशियम क्लोराइड है ही है। उधर आपका जो कुछ भी बढ़ रहा था सीएल, ठीक है, तो उसी तरीके से यहाँ भी केसीएल भी बढ़ रहा है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। चलिए तो दोस्तों आपको ये क्लास कैसी लगी, ठीक है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, और जो भी आपको डाउट लगे इसमें आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, और कुछ बचा हो तो वो भी कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों फिर अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.